अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं cookingsecretbyrehana और आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ बहुत ही सिंपल सी recipe, वो भी बहुत सारी टिप्स और ट्रिक के साथ में। तो आज मैं शेयर करूँगी upma banane ki recipe. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है कढ़ाई और इसमें ले लिया है 1 cup Suji.
Suji को हम 2 से 3 मिनट तक भून लेंगे ताकि इसका सारा कच्चापन निकल आए। और यही है हमारी पहली टिप्स के upma में Suji को भून कर डाला जाए। तो क्या आप भी upma में Suji को भून के डालते हैं? अगर आपका जवाब जो भी है मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। तो 2 से 3 मिनट हो चुके हैं और हमारी Suji अच्छी तरह से भून गई है। तो हम इसे एक प्लेट में निकाल देंगे। अब इसी कढ़ाई में मैंने ले लिया है 2 टेबलस्पून घी और 2 टेबलस्पून कुकिंग Oil. आप चाहें तो किसी एक चीज़ को भी चूज़ कर सकते हैं। इसमें मैंने डाल दिया है काजू और भुने हुए चने। इसे हम 1 मिनट तक फ्राई कर लेंगे और जब ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाएं तो हम इसे भी निकाल लेंगे और साइड में रख देंगे। तो अब हम बनाते हैं इसका बघार, जिसके लिए मैंने हाफ टी स्पून Rai ले लिया है, 1 tsp Jeera और एक दो तीन पत्ते मैंने Curry leaves के ले लिए हैं और साथ में डाल दिया है एक छोटी सी Onion फाइन चॉप करके। आप चाहें तो Onion को स्किप भी कर सकते हैं। जब Onion हल्की सी फ्राई हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है ग्रीन चिली का पेस्ट हाफ टी स्पून और 1 tsp Ginger garlic paste और इसे हमें अच्छी तरह से भूनना है ताकि इसका सारा कच्चापन निकल जाए। तो अब सारे मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे Suji, जिसे हमने पहले ही भून के रखा हुआ है। इसे भी हम इन मसालों के साथ में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब ये सारी चीज़ें Suji में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ वेजिटेबल्स। ये आपकी अपनी चॉइस है, आप जो भी वेजिटेबल्स डालना चाहें डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे हाफ Carrot लिया है जिसे मैंने ग्रेटेड कर लिया है और क्वार्टर कप ले लिया है वटाने, Green peas लिया है। ये फ्रोज़न है इसलिए मैंने इसे डायरेक्टली डाल दिया है। बस अब हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और अब हम इसमें ऐड करेंगे 2 cup पानी।
पानी का गर्म होना बहुत ज़रूरी है और साथ में ही मैंने डाल दिया है Salt. अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको Salt का इस्तेमाल करना है और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए पानी बहुत जल्दी सोक हो गया है। इसमें मैंने अब ऐड किया है हाफ़ लेमन जूस और जो काजू वगैरह हमने फ्राई करके रखे थे वो भी डाल दिए हैं। अब सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पे एक मिनट के लिए हमें इसे दम पे लगा देना है और हमारा upma जो है वो बिल्कुल रेडी होगा। तो अगर आप चाहते हैं
कि आपका बनाया हुआ upma भी इतना ही टेस्टी और दानेदार बनके तैयार हो तो आप इस वीडियो में बताई हुई सारी टिप्स जो है वो ज़रूर फॉलो कीजिए और फिर देखिए कि लोग आपकी कैसे तारीफ़ करते हैं।
तो यहाँ पे हमारा upma रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे सर्व करेंगे, बट सर्व करने से पहले हम इसे गार्निश करेंगे थोड़े से फ्रेश कोरिएंडर के साथ और हमारा upma बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। तो वीवर्स, आज की मेरी recipe यहीं तक थी। I hope कि आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। तो फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।